दुनिया में सबका दिन यानी जितने भी लोग होते हैं सभी के हिस्से में 24 घंटे ही होते हैं, और जिनको अपने लाइफ में सक्सेस होना है या सफल होना है वो इसी 24 घंटे का जो है वो सदुपयोग करना सीख लेते हैं। ये नहीं कि हमारे पास टाइम कम है, हम नहीं कर पाते हैं, ये सब वो जो है वो इशू या अपना जो भी प्रॉब्लम है वो नहीं सुनाते हैं। उनको पता है कि अमीर गरीब सभी के पास 24 घंटे ही हैं, इसी 24 घंटे में मुझे जो है वो आगे बढ़ना है, और उस हिसाब से वो एक स्ट्रैटेजी बनाते हैं ताकि वो लाइफ में आगे बढ़ पाए। तो आपको भी सोचना पड़ेगा कि आपका स्ट्रैटेजी क्या होना चाहिए अपने लक्ष्य के तरफ आगे बढ़ने के लिए। क्लास को स्टार्ट करूंगा, बोलूंगा चैनल के ऊपर जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट मिलता रहे। और इस क्लास का पूरा का पूरा pdf जो है सक्सेस की 98.in से आपको मिल जाएगा। हालांकि क्लास लंबा होने वाला है क्योंकि 3 तारीख से 6 तारीख तक का Current Affairs जो है वो कवर करने वाला हूं। और एक बात, किसी भी एग्जाम का जो मॉक, मॉक टेस्ट है वो आप लोग सक्सेस की 98.net से जाकर दे सकते हैं। हालांकि हमारा एप्लीकेशन जो है सक्सेस की 98 का वो गूगल के प्ले स्टोर से डाउनलोड करने के बाद आप लोग एप्लीकेशन के ऊपर भी टेस्ट दे सकते हैं। और आई एक बात मैं आप सभी को और बता देता हूं कि आज शाम को 6 बजे मैथ का प्रॉफिट एंड लॉस का आपका जो डिमांड था उस चैप्टर का पहला वीडियो आप सभी को शाम को 6 बजे मिलेगा। और जिनका मैथ कमजोर है ना वो भी बोलेंगे भैया चैप्टर ना पूरा पानी पानी हो गया। तो टाइमिंग याद रखिएगा शाम को 6 बजे पहला पार्ट आप सभी के भी। और हाँ, क्लास थोड़ा लंबा होगा मैथ का आज, तो आप लोग बिल्कुल टाइमिंग याद रखिएगा, ठीक है। और आज कवर करने वाले हैं 3 तारीख से 6 तारीख के Current Affairs इंपॉर्टेंट, जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो देखते हैं आज का पहला प्रश्न हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। पहला प्रश्न है, पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी जो है वो डिक्लेयर कर दिया गया है किस राज्य में, यानी स्वास्थ्य आपातकाल किस राज्य में घोषित किया गया है। और ये किया गया है आपका दिल्ली में। आप सभी को पता है वहां पॉल्यूशन जो है वो प्रदूषण जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ गया है। आप टीवी में भी ये न्यूज देख ले, आ, देखी होंगे। और एक बात, अभी हाल फिलहाल में इंडिया और बांग्लादेश का क्रिकेट मैच टी ट्वेंटी भी हुआ और आपने देखा होगा जितने भी खिलाड़ी खेल रहे थे सभी जो प्रैक्टिस है वो मास्क लगाकर प्रैक्टिस कर रहे थे क्योंकि पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। इसीलिए दिल्ली में स्वास्थ्य आपातकाल की जो है वो घोषणा कर दी गई है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारत के बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला भी। भारत के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव की स्वर्ण जयंती पर लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद रखिएगा कि भारत के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव की स्वर्ण जयंती पर लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो जो आपको फोटो में दिखाई दे रही है वो यही है, और इनका नाम क्या है? इनका नाम है आपका इसाबेल हुबर्ट। इसाबेल हुपर्ट जो है, इन्हीं को ये अवार्ड दिया गया है, लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारत ने हाल ही में किस राष्ट्र के साथ मनी लॉन्ड्रिंग से निपटने के लिए जो प्रतिबद्ध किया है, यानी एक डील साइन किया है किस कंट्री के साथ? तो इंडिया ने ये डील साइन किया है आपका यूनाइटेड स्टेट यानी अमेरिका के साथ। ठीक है, और बहुत अच्छी बात है, दोनों देश जो है वो मनी, मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ मिलकर लड़ाई करेंगे और उम्मीद करते हैं ये चीज जो है वो बुरे तरह से खत्म हो पाए। अगला प्रश्न हमारे सामने है, महिला सैनिक को, को किस वर्ष तक भारतीय सेना में शामिल किया जाएगा? यानी जितने भी महिला सैनिक है, यानी उनको इंडियन आर्मी में जो है वो शामिल किया जाएगा किस वर्ष तक? और ये काम ऑलरेडी 2019 से स्टार्ट हो चुका है। पहले स्लॉट में 100 महिलाओं सैनिकों को जो है वो ट्रेनिंग दी जा रही है, और किस वर्ष तक जो है ये ट्रेनिंग पूरी हो जाएगी और उनको इंडियन आर्मी में ले लिया जाएगा, ये आपको बताना है। तो वो वर्ष है आपका 2021, ऑप्शन नंबर डी। और एक बात, इंडियन आर्मी के चीफ कौन है? तो जनरल बिपिन रावत। सभी को पता है कौन है, जनरल बिपिन रावत। ठीक है, जनरल बिपिन रावत। अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारत का कौन सा पड़ोसी देश अफ्रीकी स्वाइन बुखार के प्रकोप से पीड़ित है? और पहले मैं आपको बता दूं, जो ये अफ्रीकी स्वाइन बुखार है, जो ये अफ्रीकन स्वाइन फीवर है ना, ये सबसे पहले 1920 में पाया गया था। किस में, कहां पर? तो अफ्रीका देश में। अफ्रीका में सबसे पहले ये बुखार पाया, पाया गया था लोगों में 1920 में। अभी जो है वो पूरा का पूरा चाइना जो है इसके प्रकोप से पीड़ित है। तो आंसर क्या हुआ, भारत का कौन सा पड़ोसी देश जो है इससे पीड़ित है? तो वो है आपका चीन। आप ये चीन का मैप है, आप देख पा रहे हो जितना भी लाल एरिया है सारा जो है इस बुखार के चपेट में है। तो बहुत बड़ी बात है, याद रखिएगा, एग्जाम में आने के लिए क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। भारत का कौन सा पड़ोसी देश अफ्रीकी स्वाइन बुखार के प्रकोप से पीड़ित है? तो आपका आंसर क्या होगा, वो होगा आपका चीन। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा अभिनेता को आईएफएफआई पुरस्कार के गोल्डन जुबली के चिन्ह के लिए चुना गया है? Icon of golden jubilee IFF award दिया गया है कौन से एक्टर को? तो नो डाउट सभी को समझ में आ गया होगा, जितने भी मेरे भाई बहन देख रहे हैं रजनीकांत साहब जी को। ऑप्शन नंबर आपका बी। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, प्रखर एक सड़क विरोधी अपराध वैन है, किस राज्य में केंद्र या किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में द्वारा चलाया गया है? आपको मैं बता दूं, यह एक टाइप का गाड़ी है जिसका नाम दिया गया है आपका Prakhar anti street crime van. अब ये करेगा क्या, जितने भी अपराध है महिलाओं के खिलाफ या दिल्ली के सड़कों पर जितने भी अपराध होते हैं, इसकी पूरी निगरानी की जाएगी इस गाड़ी के द्वारा। आप देख भी पा रहे होंगे बहुत सारा स्कॉर्पियो है गाड़ी, और यहां पर हर गाड़ी में लिखा गया है, अच्छे से देख पाएंगे तो प्रखर, और यहां पर दिल्ली पुलिस, यानी किसके द्वारा चलाया गया है, तो केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली के द्वारा जो है ये चलाया गया है। ठीक है, ये एंटी स्ट्रीट क्राइम वैन यानी जिसका नाम दिया गया है आपका प्रखर। और एक बात मैं बता दूं, दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल, वहां के उप राज्यपाल कौन है, तो अनिल बैजाल। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, इनमें से किसे अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी यानी आईएईए यानी आप सभी का इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के महानिदेशक के रूप में किसे अपॉइंटेड किया गया है या किसे नियुक्त किया गया है एज अ डायरेक्टर, आपको यह बता रहा है, यानी महानिदेशक। तो ये इनका नाम क्या है, तो उनका नाम है आपका राफेल ग्रोसी। ऑप्शन नंबर जो डी है वो हमारा सही है। आप जो फोटो में देख पा रहे होंगे पीछे में टैग भी लगा हुआ है आईएईए का, यानी इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का, जिसके डायरेक्टर बना दिए गए राफेल ग्रोसी। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, साद हिरारी ने हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया है? बहुत चर्चित न्यूज है और ये आप याद रखिएगा। तो जो साद हरारी है वो किस देश के पीएम थे जिन्होंने इस्तीफा दे दिया है? तो वो थे प्रधानमंत्री लेबनान के। ऑप्शन नंबर आपका बी। और लेबनान का कैपिटल क्या है? तो लेबनान का जो राजधानी है वो है आपका बायरूत, और वहां पर मुद्रा क्या इस्तेमाल की जाती है? तो लेवेंसियन पाउंड। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, एक किताब है, उस किताब का नाम क्या है? उस किताब का नाम है the uncut river of biography of the Brahmaputra. बहुत पॉपुलर हो चुका है ये किताब आज के डेट में। किताब का नाम याद रखिएगा, the uncut river of biography of the Brahmaputra. इस किताब के लेखक कौन है ये आपको बताना है, और आपके सामने उस किताब का फ्रंट पेज दिखाई दे रहा है। उस किताब का कौन है? अरूप ज्योति सेकिया। ऑप्शन नंबर जो बी है वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर है। ठीक है, इस किताब के जो है वो राइटर है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, वित्त प्रश्न हमारे सामने है, वित्त वर्ष 20 यानी वित्त वर्ष 2020 के लिए सरकार द्वारा निर्धारित मात्रा से बढ़ा हुआ ई भुगतान लक्ष्य जो है टारगेट कितना रखा गया है, यानी जितना भी ऑनलाइन पेमेंट होगा उसका एक टारगेट रखा गया है गवर्नमेंट के द्वारा फाइनेंशियल ईयर 2020 के लिए, वो कितना रखा गया है, तो वो रखा गया है आपका 45 बिलियन डॉलर। ऑप्शन नंबर आपका बी। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, अगला प्रश्न हमारे सामने, भारतीय सेना के नए एडजुटेंट जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। उनका नाम है आपका Arvind Datta, option number B. जो फोटो में आपको दिखाई दे रहे हैं यही है आपके अरविंद अरविंद दत्ता। अगला प्रश्न हमारे सामने है कि भारत का पहला भारतीय मस्तिष्क एटलास किस संस्थान द्वारा विकसित किया गया है? और इस क्वेश्चन को बोल सकते हो आज का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी। इंडिया का पहला इंडियन ब्रेन एटलास जो है वो डेवलप यानी बनाया गया है कौन से इंस्टीट्यूट्स के द्वारा, कौन से संस्था के द्वारा, और ये बनाया गया आपका आईआईआईटी हैदराबाद के द्वारा। और उस एटलास का एक नाम भी दिया गया है, एटलास का नाम क्या है? आई बी ए हंड्रेड। याद रखिएगा, एग्जाम में आने के लिए क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी की पहली महिला प्रमुख का नाम बताइए जिनका हाल ही में निधन हो गया है। ये फर्स्ट फीमेल हेड थी यूएन रिफ्यूजी की जिनका हाल ही में निधन हो गया और ये बानवे साल की थी। और इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है आपका सडाको ओगाटा। ऑप्शन नंबर जो डी है वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, आपको बताना है कि रग्बी विश्व कप 2019 के विजेता टीम कौन है? और ये है आपका साउथ अफ्रीका, इंग्लैंड को हराकर। और साउथ अफ्रीका का कैपिटल तो केप टाउन, मुद्रा साउथ अफ्रीकन रैंड, और वहां के राष्ट्रपति का नाम क्या है? तो साइरल रामाफोसा। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, पीएस श्रीधरन पिल्लाई को हाल फिलहाल में, बहुत हाल फिलहाल में राज्यपाल बना दिया गया है, कौन से पूर्वोत्तर राज्य का, ये आपको बताना है। और जो आपको फोटो में दिखाई दे रहे होंगे पीएस श्रीधरन पिल्लाई वो यही है, और इनको राज्यपाल बनाया गया आपका मिजोरम का। और मिजोरम कैपिटल आइजवाल, और वहां के मुख्यमंत्री कौन है? तो जोरामथंगा। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, हर साल विश्व सुनामी जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? World tsunami awareness day observed every year on which date? और ये मनाया जाता है आपका 5 नवंबर को, ऑप्शन नंबर बी। और एक बात और, वर्ल्ड सुनामी अवेयरनेस डे यानी विश्व सुनामी जागरूकता दिवस का जो विषय है, जो थीम है, वो इस बार का क्या है 2019 का, तो वो है आपका सेंदाई 7 अभियान, सेंदाई 7 कैंपेन, कैंपेन, ठीक है। ये इस बार का जो है 2019 का वो थीम है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस राज्य सरकार ने हाल ही में 15 वर्ष से अधिक पुराने सरकारी वाहनों पर, यानी जितने भी कमर्शियल व्हीकल है उन पर बैन लगा दिया है ताकि जो पॉल्यूशन है, जो प्रदूषण है, उस पर अंकुश लगाया जा सके। और ऐसा करने वाला कौन सा राज्य है, तो वो है आपका बिहार। यानी 15 साल से जितने भी पुराने वाहन हैं उनका प्रयोग अब आप बिहार में नहीं कर पाएंगे। और बिहार के CM Nitish Kumar, capital Patna, governor Phagu Chauhan, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारत के इन शहरों में से कौन सा शहर जो है हाल ही में गैस्ट्रोनॉमी के क्षेत्र में यूनेस्को क्रिएटिव सिटी नेटवर्क में शामिल किया गया, ये आपको बताना है। और वो शहर है आपका हैदराबाद, यानी खाने की सजावट जो कल्चर को मेंटेन करता है, खाना वगैरह को आप ये बोल सकते हो, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी आपका हैदराबाद। अगला प्रश्न हमारे सामने है, ट्राई ने मोबाइल फोन पर कॉल रिंग का समय कितना तय कर दिया है। अब आपके फोन पर कोई भी कॉल करेगा, अगर आप फोन नहीं उठाते हैं तो तीस, तीस सेकेंड से ज्यादा जो है वो फोन आपके नहीं बजेगा। यानी जो रिंग होता है ना फोन, अगर आप किसी को फोन करते हैं तो वो 30 सेकेंड से ज्यादा रिंग नहीं होगा अगर आप फोन नहीं उठाते हैं तो मोबाइल फोन पर। और अगर आप फोन करते हैं किस पर, लैंडलाइन पर, तो उसका लिमिट रखा गया है आपका 60 सेकेंड। लेकिन मोबाइल पर कितना रखा गया है, तो मोबाइल पर रखा गया है 30 सेकेंड और लैंडलाइन पर आपका 60 सेकेंड, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, उनका नाम बताना है जिसे दक्षिणी वायु कमान जो है यानी साउदर्न एयर कमांड के air officer commanding in chief के रूप में पदभार संभाला है, उनका नाम क्या है? और उनका नाम है आपका option number D Manish Tiwari. आप जो फोटो में देख रहे हैं इन्हीं को air officer commanding in chief of the southern air command के ऐसा अपॉइंटेड किया गया है। किनको? तो मनीष तिवारी जी को आप फोटो में देख पा रहे हैं, वो यही है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने, ग्लोबल आयुर्वेदा समिट 2019 का जो है वो कहां पर होने वाला है, ये आपको बताना है। और ये होने वाला है आपका कोची, जो केरला में पड़ता है। और केरला के CM Pinarayi Vijayan, governor Arif Mohammad Khan, capital तो तिरुवनंतपुरम, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारत आतंकवाद से निपटने के लिए किस देश के साथ पहला संयुक्त सैन्य अभ्यास करेगा? पहला, और बहुत अच्छा बात है, दोनों देश के सैनिक जो है आतंकवाद से निपटने के लिए एक साथ मिलकर काम करने वाले हैं। तो इंडिया के साथ कौन मिल रहा है और उस अभ्यास का नाम क्या दिया गया है वो भी याद रखिएगा। तो उस अभ्यास का नाम दिया गया आपका डस्ट लिंक 2019।
दस लिंक 2019 नाम दिया गया। कौन सा देश है वो? तो वो है आपका उज्बेकिस्तान, ऑप्शन नंबर सी। और आज का आपका पहला प्रश्न आज का यहीं से निकल कर आ रहा है। आप सभी को कमेंट कर कर यह बताना है उज्बेकिस्तान का कैपिटल, करेंसी और वहां के प्रधानमंत्री कौन है। ये तीन चीज आपको कमेंट कर बताना है। ये आपका आज का पहला काम है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, कोल इंडिया लिमिटेड ने किस वर्ष तक, यानी कौन से साल तक कोल इंडिया का कहना है कि कोल इंडिया एक बिलियन टन कोयला जो है वो प्राप्त कर लेगी, और ये टारगेट रखा गया है कोल इंडिया के द्वारा एक बिलियन टन कोयला प्राप्त करने का, कौन से साल तक? तो 2024 तक। और आज का आपका दूसरा प्रश्न थोड़ा हट कर है, आपको बताना है कोल इंडिया जो इसका मिनिस्ट्री जो है वो किसके पास है कोल का, आपको उनका नाम बताना है। कोल इंडिया के मिनिस्ट्री जो है वो किसके पास है, उनका नाम आपको कमेंट करके बताना है। तो ये थे आपके टोटल तीन तारीख से छह तारीख तक के पूरे के पूरे अपडेट Current Affairs का, ठीक है। और एक बात और आप सभी को मैं बोल दूं, आज शाम को छह बजे आपका मैथ का क्लास बिल्कुल मत भूलिएगा। सो जितने भी मेरे भाई बहन देख रहे हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग, आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी पापा का भी ख्याल रखिएगा, ठीक है। चलिए।